आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं josaa counselling के बारे में। josaa counselling जो होती है आ, वो आपकी कहीं ना कहीं जितने भी आईआईटीज़ होते हैं, nits होते हैं, ट्रिपल आईटीज़ होते हैं और साथ ही साथ कुछ गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स भी हैं, उनके लिए जो है ये कंप्लीट काउंसलिंग होती है। josaa counselling टोटल छः राउंड की होती है, आपको मॉक राउंड्स वगैरह भी दिए जाते हैं। कंप्लीट प्रोसीजर इस वीडियो के अंदर हम लोग समझेंगे, ध्यान दीजिएगा एक एक करके। सबसे पहले आपकी jee mains की रैंक आती है। अभी फ़िलहाल जिस समय मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ आपकी jee mains की परसेंटाइल आई है फरवरी वाले अटेम्प्ट की, लेकिन जब आप अप्रैल वाला अटेम्प्ट दे देंगे उसके बाद आपकी एक फ़ाइनल रैंक आती है। उस फाइनल रैंक के बेसिस पे आप जोसा के अंदर जाकर के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं। जोसा के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर के josaa admissions dot N I C dot in के ऊपर। अब वहाँ पे जब आप उनके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर के रजिस्ट्रेशन करते हैं अपने jee mains के रोल नंबर और पासवर्ड का यूज़ करके, आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन फीस नहीं देनी होती है। जोसा के लिए कोई भी फीस नहीं है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम मात्रा में लोग यहाँ पे फॉर्म को भरते हैं। जोसा के लिए जो भी शेड्यूल आएगी, जो भी बातें आएंगी, बहुत सारी चीज़ें आने वाली है, तो उसके लिए आपको अपडेटेड रहना होगा कि कब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है, कब चॉइस फिलिंग का डेट है, कब क्या है। ये सब बातें ध्यान में रखना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक ही josaa counselling नहीं है। जोसा से तो nits, iiits वगैरह मिलेंगी, लेकिन बाकी काउंसलिंग्स अगर आपकी कम रैंक है तो जोसा में आपको ज़्यादा चांसेस नहीं है कॉलेजेस मिलने का, आपको बिल्कुल भी चांसेस नहीं है। अगर आपकी कम रैंक है, एक लाख से बाहर रैंक है, आप जनरल कैटेगरी या E W S O B C हो तो फिर तो नहीं मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा जोसा में आपको। तो बाद बाकी काउंसलिंग्स का भी आपको ध्यान रखना होता है। जो हरियाणा में काउंसलिंग होती है, उत्तर प्रदेश में होती है, मध्य प्रदेश में, राजस्थान में होती है काउंसलिंग, उत्तराखंड में होती है, उड़ीसा में होती है, इन सब काउंसलिंग्स पे आपको ध्यान रखना होगा। तो उसके लिए आप CollegeMitra का ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। CollegeMitra का ऐप डाउनलोड करने से क्या होगा आपको फ़ायदा कि आप जो है वहाँ पे सारे के सारे काउंसलिंग्स को ट्रैक कर पाओगे, कब डेट्स आ रही है, कब क्या हो रही है, सारी चीज़ें वहाँ पे होंगी, सारी काउंसलिंग की डिटेल होगी, काउंसलिंग के रिलेटेड वीडियोस आपको एकदम ऑर्गेनाइज्ड मैनर में मिल जाएंगे, सारे काउंसलिंग के लिए कॉलेज प्रेडिक्टर, रैंक प्रेडिक्टर सब कुछ आपको मिल जाएगा। कॉलेजेस को कंपेयर कर सकते हैं, सारे कॉलेजेस की डिटेल्स देख सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे फैसिलिटीज़ आपके लिए वहाँ पे अवेलेबल है। आ, अभी भी अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो आप अभी अपने परसेंटाइल के बेसिस पे कॉलेजेस की लिस्ट आप देख सकते हैं कि आप परसेंटाइल डालेंगे वहाँ पे, जो भी कॉलेज आपको मिलना होगा उसकी प्रॉपर एक लिस्ट बन के आपको जो है पीडीएफ आ जाएगी, वो चीज़ भी। तो आपको जरूर से अभी डाउनलोड कर लें, आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदा है, सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो देखिए, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करते हैं आप, बिल्कुल भी कोई फीस नहीं लगती है। उसके बाद चॉइस फिलिंग करते हैं। चॉइस फिलिंग मतलब क्या होता है कि बहुत सारे कॉलेजेस आपके पास होंगे, आईआईटीज़, nits, करीब छः सौ साढ़े छः सौ से ज़्यादा चॉइसेस होंगे, उनकी ब्रांचेज होगी। तो मान लो आपको चॉइस भरनी है, आपकी रैंक वन है, iiit Bombay C S E डाला, iiit बॉम्बे के अंदर फिर से जो है मान लीजिए कोई और ब्रांच डाली, मान लीजिए आपको iiit दिल्ली के अंदर सी एस ई चाहिए होगी, मान लीजिए आपको कह रहे हैं कि iiit भुवनेश्वर चाहिए हमको, तो जो भी चीज़ें हैं ऐसे आप चॉइस फिलिंग करेंगे। अब चॉइस फिलिंग करने का ये मतलब नहीं है कि आपने जो भरा वो आपको मिल जाएगा।
जो आपने चॉइस फिलिंग करी है और जो बाकी लोगों ने चॉइस फिलिंग करी है उन सभी को ध्यान में रखते हुए सीट अलॉटमेंट होती है। पहले तो आपका सॉरी पहले तो आपका मॉक सीट अलॉटमेंट होगा। मॉक सीट अलॉटमेंट मतलब कि ऐसे ही जो है आ, एक बार आपको दिखाया जाएगा कि ऐसे ऐसे होता है, तो कोई सीट आपको अलॉट कर दी जाएगी। सीट अलॉट करने के बाद आपको जो है ये मॉक होगा, यानी कि ये बस डेमो के लिए होगा, दिखाने के लिए होगा। तो आपको पता चल जाएगा ऐसे ऐसे जो है सीट अलॉट होती है। जो मैंने भरा है जरूरी नहीं है पहले नंबर पे जो भरा वो मिल जाएगा, और जरूरी नहीं है कि मैंने भरा है तो मिल ही जाएगा। आपके रैंक के बेसिस पे बहुत सारे लोगों ने और भरी होगी चॉइसेस। तो अगर कॉलेजेस में सीट्स बचती है मेरे रैंक तक आने तक, तब तो आपको मिल जाएगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। तो ऐसे ही सीट अलोकेशन के राउंड्स होते हैं, मल्टीपल राउंड्स होते हैं। और अगर आपको कोई सीट मिल गया तो आप मान लीजिए सीट एक्सेप्टेंस का फी पेमेंट करके नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करके जो है सीट को एक्सेप्ट कर सकते हैं, ये चीज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सीट नहीं मिला या फिर सीट अगर आपको मिलता है तो किस तरीके से जो है चीज़ें चलती है वो बातें भी मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। ठीक है, आ जाइए। सीट अगर आपको मिलता है तो आपके पास तीन ऑप्शंस होते हैं। एक तो फ्रीज करने का ऑप्शन होता है, और एक तो फ्लोट करने का ऑप्शन होता है, एक स्लाइड करने का ऑप्शन होता है। फ्रीज करने का मतलब यह है कि आपको जो सीट मिला है, आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है आपके चॉइस फिलिंग के बेसिस पे, उस कॉलेज को आप लेना चाहते हैं और आप उसके बाद एक्सेप्टेंस फी को पेमेंट करेंगे और डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे और आपका जो है फाइनल जो है एडमिशन बाद में जब सारी काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी तो आपको कॉलेज जा करके एक बार फाइनल डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवाना होगा और फिर से फी पेमेंट जो है बाकी की उसको करनी होगी। तो ये चीज़ फ्रीज के अंदर आ गया। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि भैया मुझे तो कॉलेज मिला, पहले राउंड में मिला, दूसरे में मिला, तीसरे में मिला, अब मैं चाहता हूं कि मैं फ्लोट करूंगा ताकि नेक्स्ट राउंड में मुझे इससे ऊपर की चॉइस मिले। जो मैंने चॉइस फिलिंग भरी है आप उसको चेंज नहीं कर सकते। जो आपको मिला है, मान लीजिए फोर्थ नंबर का कॉलेज मिला, आप चाहते हैं कि थर्ड सेकंड फर्स्ट नंबर का कॉलेज मुझे मिले, उस केस में आप फ्लोट करेंगे। और फ्लोट का मतलब ये होता है कि जो आपका कॉलेज मिला है वो तो आपका सिक्योर हो गया, लेकिन उससे ऊपर की जो है चॉइस अभी जारी है, उससे ऊपर के लिए सर्च अभी जारी है। ठीक है, स्लाइड भी वही चीज़ है कि आपको जो कॉलेज मिला वो तो आपका लॉक हो गया, लेकिन उसके बाद जो है आपको कहीं ना कहीं सेम कॉलेज के अंदर with in the same institute आपका जो है अलग ब्रांच के लिए यहाँ पे आप फाइट करोगे। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो ये चीज़ें होती है। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट वेरीफाई करते हो और रिपोर्टिंग करते हो जो भी कॉलेज आपको मिला है उसके ऊपर में जा करके। वेरिफिकेशन सेंटर्स बने होते हैं, प्रोविजनल एडमिशन होता है, तो प्रोविजनल एडमिशन के लिए भी आपको फीस वगैरह वहाँ पे देनी होती है, जो कि आपका सेमेस्टर फीस होता है, वो सारी चीज़ें मैनेज हो जाती है। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होते हैं आपके पास। रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स के अंदर मैं बता दूं आपको कि जेई का स्कोर कार्ड आपका लगेगा, फोटो आईडी आपका लगेगा, फोटो फोटो आईडी के अंदर आधार कार्ड आप दे सकते हो, फोटोग्राफ्स आपके लगेंगे, अकेडमिक सर्टिफिकेट जैसे कि टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट आपका लगेगा, टेंथ ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट आपका लगेगा, कैटेगरी अगर आपकी कोई लगती है तो कैटेगरी सर्टिफिकेट आपका लगेगा, जो भी सीट आपको अलॉट हुआ है उसका अलॉटमेंट लेटर आपका लगेगा। ठीक है, इस बात को समझ गए।
Candidate must report to the allotted institute with their provisional admission letter and original document to finalize their seat. अभी तक आपकी सीट फाइनल नहीं हुई है, जब तक आप इंस्टीट्यूट पे रिपोर्ट करके फी पेमेंट करके डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं करवा लेते हो तब तक इस बात को ध्यान रखें, ठीक है। तो फी पेमेंट होगी, सीट कंफर्मेशन होगी, रिफंड की कुछ पॉलिसीज़ हैं, रिफंड की जो पॉलिसीज़ हैं उनको भी हम डिस्कस करेंगे बाद में, और फाइनल रिपोर्टिंग आपकी जो है यहाँ पे होगी। इस बात को समझ गए। रिफंड की बहुत सारी पॉलिसीज़ हैं, इसको हम देखेंगे एक सेपरेट वीडियो में। josaa की जो रिफंड पॉलिसी है वो जब josaa की शेड्यूल आएगी तब देखेंगे। अभी मैं josaa के ऊपर मैं आपको जो ओवरव्यू दे रहा हूँ, ठीक है। अपग्रेडेशन होता है और विड्रॉल होता है, इस बात को हम लोग समझ गए। जैसे ही कोई कॉलेज आपको मिला ना, आप चाहते हो कि नहीं नहीं भैया मुझे कॉलेज वॉलेज नहीं लेना, यहाँ पे छोड़ो आप, तो विड्रॉ आप करोगे। जैसे ही आप विड्रॉ करोगे तो आपका जो है आ, कहीं ना कहीं आ, पैसा वगैरह रिफंड हो जाता है। दो हज़ार रुपये काट के सारे पैसे आपके विड्रॉ हो जाते हैं। Application applicants can withdraw their seat by reporting to the center before the last round of the seat allocation. लेकिन ध्यान रखें कि लास्ट राउंड से पहले कर लें, क्योंकि लास्ट राउंड तक अगर आपको सीट मिल रहा है और आपने विड्रॉ नहीं किया तो उस सीट के लिए जो है आपके खैर अगर आपने मान लीजिए एडमिशन फ़ी वगैरह सबमिट नहीं की फिर तो कोई बात है ही नहीं, लेकिन अगर आपने सबमिट कर दिया है, वो सीट आपने कंफर्म कर दिया है, उस केस में आपको जो है प्रॉब्लम हो सकती है रिफंड में, उस चीज़ को ध्यान रखें, ठीक है। ओके, इनरोलमेंट नंबर्स, बिल्कुल लेटेस्ट डेटा एंड ट्रेंड्स की अगर मैं बात करूं तो बहुत सारे इस साल तो चौदह लाख से ज़्यादा बच्चे jee mains को दे रहे हैं, तो काफ़ी ज़्यादा टफ होगा josaa counselling के अंदर। हालांकि सीट्स भी बढ़ती है हर साल एन वगैरह के अंदर, लेकिन देखिए काफ़ी ज़्यादा टफ होगा कॉलेजेस का मिलना, उस बात को ध्यान रखें, ठीक है। Okay, Women's participation, there is a steady increase in the participation of women in engineering with initiatives like supernumerary seats in IITs bolstering numbers. ठीक है, ये सब चीज़ें तो ठीक है, आ, समझ रहे हैं बात को, आगे बढ़ते हैं। कंक्लूजन अगर मैं इस वीडियो का टोटल आपको बताऊं तो प्रोसेस को आपको समझना होगा। प्रोसेस को मैंने बताया आपको कि कैसे क्या प्रोसेस चलती है, रजिस्ट्रेशन होती है, उसके बाद वो आपकी चॉइस फिलिंग होती है, मॉक अलॉटमेंट आपका होता है, उसके बाद फाइनल अलॉटमेंट आपका होता है। टोटल छः बार आपका अलॉटमेंट होता है। आपको जब कॉलेज मिलता है तो फ्रीज फ्लोट और स्लाइड के आपके पास ऑप्शंस होते हैं और उसको किस तरीके से करना है और फी पेमेंट करना है। कंटिन्यूअस अपडेट्स के लिए आप CollegeMitra ऐप को डाउनलोड करेंगे। CollegeMitra ऐप को डाउनलोड करने से आपको बहुत ज़्यादा फायदा, बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स आपको मिलेगा। आप प्ले स्टोर पे भी सर्च कर सकते हैं C O double L E G E M I T R A, C O double L E G E double L E G E college, space मत देना, ठीक है, कॉलेज और मित्रा के बीच में स्पेस मत देना, ठीक है, CollegeMitra, ठीक है, college M I T R T R, ठीक है, CollegeMitra ऐसे, ठीक है। बाकी पीपीटी में इतना ही था। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए। josaa counselling पे ये वीडियो थी। बाकी जैसे ही अलग-अलग काउंसलिंग्स की चीज़ें होंगी मैं उन पे भी अलग-अलग सेपरेट वीडियो बनाऊंगा और टॉप टेन कॉलेजेस कौन-कौन से हैं हर एक काउंसलिंग के अंदर, उस पर भी वीडियोस बनेंगी। Thank you.